दोस्तों नमस्कार। आज सुबह सुबह YouTube की तरफ से एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आया है सभी क्रिएटर के वाईटी स्टूडियो के डैशबोर्ड में, ये कह के कि YPP 2023 का प्रोग्राम में कुछ पॉलिसीज में चेंजेस किए जा रहे हैं, जिसकी वजह से आपको 5 जून 2023 से पहले रीसबमिट रीअप्लाई करना होगा। जब भी प्रॉम्प्ट किया जाएगा यूट्यूब की तरफ से आपको I accept करना होगा। अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तो YPP के टर्म्स एंड पॉलिसी को दोबारा सबमिट करना है। क्यों ऐसा कहा जा रहा है? क्योंकि यूट्यूब जो है 5 जून से कुछ चेंजेस करने जा रहा है। तो क्या चेंजेस कर रहा है मोनेटाइजेशन पॉलिसी में, ये समझ लीजिए। थोड़ा सा स्ट्रिक्ट कर रहा है मोनेटाइजेशन को और चैनल के मोनेटाइजेशन पॉलिसी निर्भर करेगा। सबसे पहले वो लोग जिनका चैनल मोनेटाइज ऑलरेडी है उनको कैसे, मान लीजिए आपका चैनल मोनेटाइज है और आप कोई भी पॉलिसी वायलेशन करते हैं। पॉलिसी वायलेशन बहुत तरह के होते हैं यूट्यूब पे, जैसे कि सबसे ज़्यादा जो पॉलिसी वायलेशन होता है वो रिड्यूस कंटेंट पॉलिसी वायलेशन होता है, जिसकी वजह से चैनल मोनेटाइज से डीमोनेटाइज हो जाता है, चैनल का मोनेटाइजेशन बंद कर दिया जाता है, सस्पेंड कर दिया जाता है। बट कॉपीराइट और कम्युनिटी गाइडलाइन से भी यूट्यूब ये हक रखता है कि हम आपके मोनेटाइजेशन को डिसेबल कर सकते हैं, और होता है कई लोगों का, ज़्यादातर केसेस में नहीं होता है लेकिन होता भी है, ये कर सकता है पॉलिसी। लेकिन सबसे ज़्यादा जो होता है वो रिड्यूस्ड कंटेंट पॉलिसी वायलेशन पे आपके चैनल का मोनेटाइजेशन यूट्यूब अभी फिलहाल बंद कर रहा है। जब अगर आपको ऐसा कोई गलती होगा आपके चैनल पे रियूज्ड कंटेंट पॉलिसी वायलेशन, तो आपका क्या हुआ कि पहले तो होता था कि 30 दिन के लिए आपका चैनल डीमोनेटाइज हो जाता था, सस्पेंड हो जाता था मोनेटाइजेशन, और यूट्यूब कहता था कि अपने चैनल को रिव्यू कीजिए, एक बार वैसे वीडियोस हटाइए जो कि रियूज्ड कंटेंट के अंदर आते हैं, जो हम अलाउ नहीं करते हैं, और फिर से 30 दिन के बाद अप्लाई कीजिएगा। यहाँ पे मैं ये कहना चाहूँगा कि जो लोग रीयूज्ड कंटेंट क्या होता है नहीं समझते हैं, क्योंकि ये सारा चीज़ ज़्यादातर फोकस होने वाला रीयूज्ड कंटेंट पॉलिसी के ऊपर ही, तो इस वीडियो के लास्ट में सारे केसेस डिस्कस करने के बाद हम बताएंगे कि रीयूज कंटेंट क्या होता है जो कि अलाउड नहीं होता है यूट्यूब पे। ठीक है, तो अब आगे आगे बढ़ते हैं। मान लीजिए मोनेटाइज चैनल अगर रीयूज कंटेंट पॉलिसी वायलेशन से मोनेटाइजेशन बंद होता है तो पहले 30 दिन में रीअप्लाई कर सकते थे, चेंजेस करके, वीडियो डिलीट करके वगैरह। लेकिन अब पहली बार अगर ऐसा होता है किसी मोनेटाइज चैनल के साथ, तो उसे 30 दिन नहीं 90 दिन, 90 दिन तक उसका चैनल डीमोनेटाइज रहेगा, मोनेटाइज नहीं हो सकता किसी भी केसेस में, और 90 दिन के बाद वो रीअप्लाई कर सकता है कुछ भी चेंजेस करके, चाहे डिलीट करके वीडियो, चाहे दोबारा बना के, वो सब चीज़ें करने के बाद एक मोनेटाइज चैनल को 90 दिन के बाद ही अवसर मिलेगा। हाँ, अगर आपको लगता है कि गलती से यूट्यूब का ये कदम गलत है कि हमारा चैनल को गलती से वो रीयूज कंटेंट भेज दिया, तो आप अपील करने का आपको 21 दिन का मौका रहता है। अगर अपील खारिज होता है, रिजेक्ट होता है, तो आपको 90 दिन का वो पनिशमेंट करना ही, भुगतना ही भुगतना होगा। ठीक है, दूसरा केस नए चैनल्स के लिए, ज़्यादातर लोग जो नए चैनल बनाते हैं, जब 4000 घंटे कंप्लीट कर लेते हैं, 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लेते हैं, उनका चैनल रिव्यू में जाता है, यूट्यूब चेक करता है और बहुत सारे लोगों का, मेजोरिटी ऑफ पीपल का जो मोनेटाइजेशन रिजेक्ट होता है, अप्रूव नहीं होता है रीयूज्ड कंटेंट पॉलिसी की वजह से। तो नए चैनल्स के लिए कह रहा है, जिनका चैनल मोनेटाइज नहीं है, पहली बार मोनेटाइज होने जा रहा है 4000 घंटे 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट करके, उनके लिए पहली बार अगर आप गलती करते हैं, पॉलिसी वायलेशन करते हैं और मोनेटाइज नहीं होता है, रिजेक्ट होता है आपका मोनेटाइजेशन 4000 घंटे 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने के बाद भी, तो दोस्तों उस केस में आपको पहली बार 30 दिन का मौका दिया जाएगा। नया यूट्यूबर को पहली बार पहली गलती पे, पहला रिजेक्शन पर 30 दिन का मौका दिया जाएगा। लेकिन 30 दिन के बाद भी अगर फिर आप रीअप्लाई कर लेते हैं ठीक ठाक करके और फिर रिजेक्ट होता है, तो फिर आपको 90 दिन के बाद ही अगला मौका मिलेगा। फिर सब्सिक्वेंट नब्बे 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 दिन पे होते रहेगा ये चीज़ें, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा, रीयूज कंटेंट क्या होता है लास्ट में बताएंगे, वीडियो में बने रहिए। Case number three, case number three उन लोगों का जो कोई चैनल ज्वाइन बटन आपने देखा होगा, मोनेटाइज चैनल का ज्वाइन बटन होता है जिसे कहते हैं मेंबरशिप चैनल का। तो जो लोग ज्वाइन बटन एनेबल किए हुए हैं उनका चैनल अगर पॉलिसी वायलेशन की वजह से मोनेटाइजेशन डिसेबल होता है उनका, तो उनको पहले 90 दिन के बाद मौका दिया जाता था वो ज्वाइन बटन को फिर से एनेबल करने के लिए। लेकिन अब यहाँ पे 90 दिन से बढ़ा के 120 दिन कर दिया जा रहा है। चैनल मोनेटाइजेशन यानी ज्वाइन बटन के पॉलिसी वायलेशन से ख़त्म होने या पाउज होने के बाद फिर से एनेबल करने के लिए 120 दिन लगेंगे ज्वाइन बटन को लाने के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, 5 जून से लागू हो जाएगा। अब आइए समझते हैं मेन चीज़, रीयूज कंटेंट क्या होता है जिसके तहत यूट्यूब मोनेटाइजेशन बंद करता है यूट्यूब चैनल्स का। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, समझिएगा ध्यान से, ठीक है, नए यूट्यूबर भी और पुराने यूट्यूबर भी। सबसे पहले रीयूज का मतलब क्या होता है, आप सिंपल शब्दों में समझें कि बार बार यूज़ होना। अब बार बार यूज़ कई संदर्भ में यूट्यूब मानता है। सबसे पहले तो वो कि आप अपने खुद के वीडियो को ही कई अलग चैनल पर डाल दिए या फिर उसी चैनल पर डाल रहे हैं। दूसरा केस जो कि अलाउड नहीं है, ठीक है। दूसरा केस कि मान लीजिए एक वीडियो क्लिप है, किसी फंक्शन का है, मान लीजिए किसी चीज़ का कोई एक्सीडेंट हो गया, कुछ भी चीज़ हो, हो रहा है, उसे मल्टीपल लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं, ठीक है, और सभी लोग अपलोड कर रहे हैं। तो देखिए अब यहाँ पे कह रहा है यूट्यूब कि अगर सभी लोग हूबहू रिकॉर्ड कर लिए उसी शो को, मान लीजिए अभी एक क्रिएटर कार्निवल हुआ तो उसे सभी लोग रिकॉर्ड करके हूबहू डाल देते अगर, तो वो रीयूज्ड में आ जाएगा। उसमें कह रहा है कि उसको रीयूज से बचाने के लिए ठीक है आप कीजिए वो चीज़ें, रिकॉर्ड कीजिए, लेकिन उसमें अपनी क्रिएटिविटी बताइए, कुछ डिफरेंट रखिए, कुछ नहीं कुछ हद तक डिफरेंट रखिए ताकि वो अलग अलग लगे।
ऐसा नहीं कि एक व्यूअर वो देखा तो उसको भी लगा ये तो सेम कंटेंट है। तो आप उसमें वॉइस ओवर कीजिए, कुछ अपना राय दीजिए, कुछ क्रिटिसाइज़ कीजिए, कुछ लोगों से मिले, वो मतलब अलग अलग थोड़ा डिफरेंट होना चाहिए वो बिल्कुल। अगर सेम रहेगा तो वो रियूज्ड में आ जाएगा, ठीक है। तो आपकी क्रिएटिविटी दिखनी चाहिए, नहीं कि आप रोड पे कहीं कुछ भी हो रहा है, कहीं कुछ भी हो रहा है, डांस वांस हो रहा है, उठा के डाल दिए, तो वो चीज़ें नहीं, वो चीज़ें अलाउड नहीं है, वो रियूज्ड कंटेंट में आता है। तीसरा जो मेजोरिटी यूट्यूबर्स गलती करते हैं वो ये देखा जाता है कि यूट्यूब चैनल पे अगर किसी के एक टॉपिक पे वीडियो वायरल हो गया तो वो उसी टॉपिक को, उसी टाइटल को रिपीट करते हैं। और ज़्यादातर केसेस में लूपहोल यूट्यूब का है कि वो अनुमन वो भी वायरल होने के कगार पे हो जाता है या हो भी जाता है। तो यूट्यूबर बार बार वही चीज़ करते हैं, सेम थंबनेल या फिर सेम टाइटल या फिर सेम कंटेंट। अगर ऐसा बार बार आप बना रहे हैं, यूट्यूब के लूप होल को फ़ायदे उठा रहे हैं कि वो वायरल हो जाए मेरा, इस बार भी ये वीडियो हर बार डालते हैं, तो एक आध बार चल सकता है, लेकिन हूबहू नहीं। तो अगर आप ऐसी चीज़ें करते हैं, same title same video content वगैरह डालते हैं, तो वो चीज़ें भी रीयूज में आती हैं और उस वजह से भी आपका चैनल जो है अगर मोनेटाइज है, पकड़े जाने पे डीमोनेटाइज होगा, या फिर नया चैनल है तो वो ऐसे कंटेंट से आपका मोनेटाइज नहीं होगा। ये मेजोरिटी में तीन चीज़ें ही आती हैं, ठीक है। बाकी आ, और कुछ इसमें है नहीं समझने के लिए। अगर ये चीज़ें आप करते हैं, अगर इससे बचे रहें तो आपका चैनल जो है बचा रहेगा। फिलहाल इसके अलावा भी अगर आप कॉपीराइट और कम्युनिटी गाइडलाइंस वायलेशन करते हैं तो उसमें प्रावधान तो नहीं है आ, मतलब कि आपका मोनेटाइजेशन बंद कर दिया जाएगा। जैसे कि कम्युनिटी गाइडलाइंस में जो होता है वो ये होता है कि आपको पहले कम्युनिटी गाइडलाइंस आता है तो आपको वार्निंग स्ट्राइक रहता है, दूसरा में आता है कि आपका सात दिन के लिए अपलोडिंग बंद कर दिया जाएगा, उसके बाद आएगा तो फिर चौदह दिन के लिए, और उसके बाद चैनल डिलीट हो जाता है। प्रावधान यही है, लेकिन यूट्यूब चाहे हक रखता है कि वो पहले स्ट्राइक में भी आपका मोनेटाइजेशन भी बंद कर सकता है। करता बहुत रेयर है, होता है किसी के साथ, लेकिन बहुत रेयर होता है। सिमिलर कॉपीराइट के साथ भी। तो आप जब भी कंटेंट बनाएं अपने तो सोच कर बनाएं और खास करके रीयूज्ड कंटेंट पॉलिसी को ध्यान में रखें कि ये वॉलेट तो नहीं कर रहा है, क्योंकि इस वजह से अगर आपका चैनल डिमोनेटाइज होता है तो फिर 90 दिन तक आप कुछ नहीं कर पाएंगे। आप चाहे अपने वॉलेट कंटेंट को डिलीट भी कर देंगे तब भी 90 दिन के बाद ही आप फिर रिप्लाई रीअप्लाई कर सकते हैं। तो 90 दिन तक आपको पैसा नहीं मिलेगा, और जो पैसा मिलने वाला होगा ना भी, वो भी आपका खत्म हो जाएगा, रिटर्न टू एडवर्टाइजर हो जाएगा। ये चीज़ है। तो हम आशा करते हैं कि इस चीज़ को समझ गए होंगे, और अगर आप इसे समझ गए इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching guys, bye bye.